आपको मालूम होगा twitter deal के बारे में, आपको ये पता होगा Elon musk ने बहुत हल्ला मचवाया था कि भाई मैं twitter को खरीद रहा हूं। कुछ नहीं हुआ, Elon musk ने twitter को नहीं लिया और Elon musk ऐसा बोल रहे हैं लोग कि twitter को कभी लेने वाले भी नहीं थे। उन्होंने ये सिर्फ पब्लिसिटी स्टंट किया। बाद में उन्होंने ये रीज़न दिया, हालांकि सारे रीज़न अभी बाहर नहीं निकले क्योंकि ये कोर्ट का जो केस है वहां पर चल रहा है, बट उन्होंने कहा कि उन्होंने मुझे एग्जैक्ट फिगर नहीं बताया कि twitter पे कितने bots हैं, कितने स्पैम अकाउंट या स्कैम अकाउंट या जो भी आप कह लो हैं, ये नहीं बताया। अब twitter इस बात को कहता है कि हमारे पूरे प्लेटफॉर्म पे लगभग 5% जो अकाउंट बने हुए हैं twitter पे लोगों के, वो bots हैं, वो ऐसे लोग हैं जो रियल इंसान नहीं है, ऑटोमेटेड जो चीज़ें बनी हुई हैं स्क्रिप्ट्स के जरिए bots चल रहे हैं। जबकि इस चीज़ को Elon musk मानने को तैयार नहीं है, उनको लगता है कि शायद ज़्यादा हैं और जो एक्चुअल फिगर है उनसे छुपाया जा रहा है। किसी भी कंपनी को जब वो ख-, कोई भी खरीदता है तो उस कंपनी के रियल स्टैट्स उसे पता होने चाहिए। Elon musk ने मांगा था, अब भाई ये चीज़ उन्होंने प्रोवाइड नहीं की और इसीलिए उन्होंने ये कहा कि भाई मैं twitter को फिर खरीदना नहीं चाहता। बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि भाई ये कभी खरीदना नहीं चाहते थे। वो एक अलग विवाद का, एक अलग डिबेट का मुद्दा है, उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। यहां पर अभी उन्होंने कहा कि एक बार उन्होंने और भी कहा कि अगर बॉट वगैरह के बारे में बता दो तो मैं फिर से twitter को खरीदने के बारे में, इस डील के बारे में सोच सकता हूं। अब क्योंकि Elon musk ने इतना केसबाजी हो गई है, यहां पर इतना लॉ सूट चल रहा है, वो जो भी है twitter के बीच में और उसके बीच में, तो उन्होंने कहा जो पराग अग्रवाल या कौन जो सीईओ हैं जो भी हैं twitter के, उनसे ओपन डिबेट के बारे में बात की कि पब्लिक के सामने आ जाओ, हम लोग डिबेट करते हैं और वहां पर मसला जो भी है सॉल्व कर लेते हैं। भाई क्या मसला है, भाई क्या प्रॉब्लम है, कितने bots हैं, आप मुझे पब्लिक के सामने बता दो लाइव। तो इस चीज़ से उन्होंने एक्सेप्ट किया नहीं किया मुझे नहीं मालूम, क्योंकि Elon musk की आदत है। पहले मैं सोचता था कि भाई Elon musk इस मामले में थोड़ा जेन्युइन रहते हैं, बट हाँ Elon musk अपने पॉपुलैरिटी का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है। बट हमें ये समझना होगा कि जो भी चीज़ें Elon musk के द्वारा बोली जाती हैं, जो की जाती हैं, वो रियलिटी नहीं होती। उनसे ये भी पूछा गया है कि भाई क्या आप कोई अपना सोशल मीडिया बनाने के बारे में सोच रहे हैं, तो उन्होंने क्या कहा, x.com लिख दिया। x.com क्या x.com? x.com दरअसल एक डोमेन है जो कि Elon musk के पास है, शायद उस जमाने से जब उन्होंने पेपैल वगैरह में जो भी काम वगैरह किया था, जो भी किया था। अभी करंटली आप x.com खोलोगे तो वहां पर कोई पेज नहीं दिखता, कुछ भी नहीं, ब्लैंक दिखता है। तो Elon musk जानबूझकर ऐसी चीजें ट्वीट करते हैं जिससे न्यूज बने, जितने लोग अपना सर खुजाते रहे, एकदम कंफ्यूज्ड हो जाएं, अलग-अलग थ्योरी निकालें। इससे क्या होता है, पॉपुलैरिटी बढ़ती है, इससे क्या होता है, ज्यादा चर्चा होती है। जैसे मैंने अभी देखो एक वीडियो बनाई, तो ये भी एक पब्लिसिटी ही है ना। इससे क्या होता है, इससे tesla, spacex और जितनी भी चीजें हैं उनके स्टॉक्स अप होते हैं, उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ती है, फ्री की जो है उनको पब्लिसिटी मिलती है, तो उनको बाकी कंपनियों को उनको फायदा होता है। अब twitter खरीद रहे हैं नहीं खरीद रहे हैं वो बात नहीं है, लेकिन कई लाखों करोड़ों रुपए की तो उनको पॉपुलैरिटी ऑलरेडी मिल गई सिर्फ इस चीज से। अब इस चीज से भी मिल गई। आपको लगता है कि क्या Elon musk एक सेपरेट social media platform बनाएंगे? मुझे नहीं लगता।
क्यों, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि इतना आसान नहीं है सोशल मीडिया को बनाना और चलाना। उसके लिए बहुत सारे वो लगते हैं, बहुत सारे लगते हैं। और <laughs> ये सारी जो चीज़ें मुझे लगता है ये सिर्फ सिर्फ पब्लिसिटी स्टंट है और सिर्फ अपनी दूसरी कंपनी को उजागर करने के लिए। या twitter जब खरीदे तो भाई हर जगह Elon musk ही हो गया, भाई twitter में खरीद लिया, किसने खरीदा, Elon musk ने। फिर सब लोग ट्रेंड चला रहे थे, बोल रहे थे अरे भाई Facebook को खरीद लो, अरे भाई इसको खरीद लो, जियो खरीद लो, किस चीज़ को खरीदते रहेंगे। तो भाई कुछ नहीं होने वाला इसका। और ये जो केसबाजी वो सब चलती रहेगी और ये अलग अलग तरह के स्टेटमेंट देते रहेंगे और ये ऐसे ही न्यूज़ में बरकरार रहेंगे। न्यूज़ में रहने का बहुत शौक है Elon musk को और यही चीज़ होती रहेगी। इनको सीरियसली बिल्कुल मत लेना। कोई Elon musk की नई सोशल मीडिया वेबसाइट x.com की नहीं आ रही है, ठीक है। तो बस यही बोलना था मुझे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Cyber सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.